नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक भारत के लिए बहुत ही बुरी न्यूज आ रही है। दरअसल भारत के लिए ही बुरी न्यूज़ नहीं है, ये पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट के लिए बुरी न्यूज़ है। दरअसल न्यूज़ ये है कि भारत की एक रैंकिंग निकाली गई। भारत क्या, भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश समेत पूरे वर्ल्ड की एक रैंकिंग निकाली गई कि यहाँ पे एयर क्वालिटी जो हम सांस लेते हैं उसकी क्वालिटी कैसी है। तो हमें, मुझे बोलने में भी बड़ी शर्म सी महसूस हो रही है कि इस रैंक में बांग्लादेश नंबर वन है वर्स्ट में, और दूसरे नंबर पे पाकिस्तान है, और तीसरे नंबर पे हमारा नाम आता है भारत का, जो सबसे ही ज़्यादा गंदा है। मतलब, और एक चीज़ और बता दूँ, नेपाल को भी हम लोग बहुत साफ़ सुथरा समझते हैं, ऐसा नहीं कि नेपाल बहुत साफ़ सुथरा है, वहाँ की भी जो एयर क्वालिटी वो भी बहुत गंदी है। नेपाल की रैंकिंग है एट। अब आपको बेसिकली डाटा के साथ बताता हूँ कि दोस्तों है क्या चीज़। अब आप ये समझ लीजिए कि भारत नंबर तीन पर है, हालांकि बांग्लादेश का तो बहुत ही ज़्यादा ख़राब है रैंकिंग वन। अब इनके पास ये डाटा बनाया किसने है और कैसे ये बनता है? दरअसल ये बनाया है टाइम मैगजीन ने डाटा, और ये बनता जो है, इसका डेटा जो कलेक्ट किया जाता है, इसके लिए कुछ मशीनें लगी हुई हैं अलग-अलग जगहों पे जो एयर क्वालिटी को मेज़र करती हैं। दरअसल ये मशीनें बहुत महंगी होती हैं, करोड़ों में आती हैं, तो ये बहुत ही कम जगह लगी हुई हैं। जैसे अगर भारत की बात करें तो दो सौ छप्पन सिटीज़ में ये मशीनें लगी हुई हैं जहाँ पे इसकी एयर क्वालिटी को मेज़र किया जाता है। और अगर बांग्लादेश की बात करें तो वहाँ सिर्फ दो सिटीज़ में ही ये मशीन लगी हुई है। पाकिस्तान में दस जगह पे ये मशीनें लगी हुई हैं जिससे एयर क्वालिटी मेज़र करते हैं। अब आपको एक बात बता दें, सबसे ज़्यादा तो यूएसए में लगी हुई हैं, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में बत्तीस सौ बयालीस मशीन्स लगी हुई हैं। यूके में दो सौ उन्नीस, लैटिन अमेरिका में भी दो सौ उन्नीस, अफ्रीकी सब कॉन्टिनेंट में सेवेंटी नाइन मशीन्स लगी हुई हैं। तो इस तरह से ये डेटा उठाया जाता है और उसके बाद इसकी रैंकिंग कर दी जाती है कि कैसे कहाँ पे एयर क्वालिटी है। अब बनी बात है कि डेटा जहाँ सबसे ज़्यादा कलेक्ट होगा वहाँ की एयर क्वालिटी तो ख़राब आएगी आएगी। अब भारत में ही जैसे दो सौ छप्पन मशीन्स लगी हुई हैं, दो सौ छप्पन सिटीज़ को मॉनिटर किया जा रहा है, तो यहाँ का डाटा ज़्यादा आएगा। अब बांग्लादेश में सिर्फ दो ही सिटी हैं, अब सोचिए दो सिटी में ही उन्होंने करा और उसी में इतना ज़्यादा पॉल्यूशन निकल आया एयर का कि वो रैंक नंबर वन हो गया। पाकिस्तान में दस सिटीज़ हैं ओनली, उनके पास इतना पैसा ही नहीं है कि वो और मशीनें लगा सकें। लेकिन दोस्तों फिर भी अगर ये नंबर आ रहा है तो कहीं ना कहीं एयर क्वालिटी तो ख़राब है ही है। और ये जो एयर क्वालिटी जो ख़राब है, इससे कोई हम लोग के लिए बहुत अच्छी चीज़ नहीं है। इससे हमारी जो जीवन है ये उसकी उम्र कहीं ना कहीं कम हो रही है। जो ऑन एन एवरेज अगर हम सब बात करें कि लाइफ जो एक्सपेक्टेंसी होती है कि कितना इंसान को जीना चाहिए, तो इंडिया में उसकी जो अभी ईयर है 72 ईयर इंडिया में लाइफ एक्सपेक्टेंसी है। और अगर यही बात करें हांगकांग में तो सबसे ज़्यादा है वहाँ पे वहाँ पे 85 ईयर की लाइफ एक्सपेक्टेंसी है। पाकिस्तान में और ज़्यादा कम है, वहाँ 67 ईयर की लाइफ एक्सपेक्टेंसी है। उसमें भी एक और सबसे ज़्यादा शर्मनाक बात है भारत के लिए कि बेगूसराय बिहार राज्य का एक सिटी है बेगूसराय, जो वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा वर्स्ट मतलब सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड सिटी में से आता है, वर्ल्ड में नंबर वन रैंक रखता है। सोचिए, भारत के लिए एक और शर्म की बात है कि 100 सिटीज़ का सर्वे किया गया जिसमें 83 सिटीज़ भारत के हैं पॉल्यूटेड सिटी। मतलब आप ये समझ रहे हैं कि कितनी गंदी चीज़ है हम लोगों के लिए। शिकागो यूनिवर्सिटी ने एक रिपोर्ट जारी करी थी, एक रिसर्च करी थी, उसमें ये बताया था कि अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो आपकी लाइफ में कम से कम 12 साल की कमी आ जाती है, ऐसी एयर क्वालिटी है यहाँ पे। जबकि पूरे साउथ एशिया की बात करें तो वहाँ पे लोगों का जीवन, अपने जो जीवन उनका काल है उसमें करीब पाँच साल की कमी आ चुकी है। और भारत के अंदर, वो भी दिल्ली के अंदर अगर बात करें तो वो बारह साल है। सोचिए दोस्तों, ये कितनी बुरी बात है। हालांकि इसके लिए सरकार भी काम कर रही है और हम लोगों को भी और काम करने की ज़रूरत है। दरअसल सरकार ने एक national clean air programme launch किया था, उसके तहत वो कुछ काम भी कर रहे हैं, जैसे कि फॉरेस्ट को और ज़्यादा वो बढ़ा रहे हैं, और जो हमारा ये फ्यूल था ये बी एस फोर से कन्वर्ट करके बी एस सिक्स की तरफ आ गए हैं। इसमें कुछ चीज़ें और भी करने की ज़रूरत है, जैसे ज़्यादा से ज़्यादा हम लोगों को मेट्रो बनाने की ज़रूरत है। इसके अलावा जो हम ट्रांसपोर्टेशन यूज़ करते हैं, ये इंश्योर करें कि हम अपना पर्सनल ट्रांसपोर्टेशन यूज़ ना करके पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन से ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें। इसके बाद जैसे पंजाब हरियाणा में और कुछ पश्चिमी उत्तर प्रदेश में पराली जलाई जाती है किसानों के द्वारा, उसमें किसी भी तरह से कमी लानी चाहिए जिससे कि एयर क्वालिटी कुछ इम्प्रूव हो, ताकि हमारी जो भविष्य है, हमारा जीवन है, वो थोड़ा सा अच्छा हो सके। हमारी जो फ्यूचर जनरेशन होने वाली है उसके लिए हम कुछ अच्छी चीज़ें छोड़ कर जाएँ, ऐसा होना चाहिए। ओके दोस्तों, कुछ और अपडेटेड चीज़ इससे रिलेटेड पता लगती है तो मैं आपके लिए अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। Thank you.